Students, welcome to my class. Students, आज का हमारा चैप्टर है चैप्टर नंबर सिक्स सॉल्यूशंस, और इसका टॉपिक आज हमने पढ़ना है Solute and Solvent, यानी कि आज हम Solute और Solvent को डिस्कस करेंगे। सबसे पहले Solute की बात करते हैं। मैं इसकी डेफिनेशन को रीड कर रहा हूँ। The component of solution which is present in smaller quantity is called solute. Solution का वो जुज़ जो मिकदार में कम हो उसे हम कहेंगे solute. A solute is dissolved in a solvent to make a solution. Solute को Solvent में हल किया जाता है कोई भी सॉल्यूशन बनाने के लिए। फॉर एग्जाम्पल, मिसाल के तौर पर salt solution is made by dissolving salt in water. नमक का सॉल्यूशन नमक को पानी में हल करके बनाया जाता है। सो इन साल्ट सॉल्यूशन, बस नमक के सॉल्यूशन में salt is the solute, salt solute होगा एंड वाटर is Solvent और वाटर Solvent होगा। आपने पीछे पढ़ा है कि सॉल्यूशन का वो जूस जो मिकदार में कम होता है उसे हम Solute कहते हैं। तो नमक के सॉल्यूशन में चूँकि नमक कम होता है इस वजह से इसे हम कहेंगे Solute, और वाटर ज़्यादा मिकदार में होता है इसे हम कहेंगे Solvent. More than one solutes may be present in a solution. किसी सॉल्यूशन में एक से ज़्यादा Solute भी प्रेजेंट हो सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, मिसाल के तौर पर in soft drinks, soft drink में water is a solvent, water solvent है, वाइल अदर सब्सटेंसेस, जबकि दूसरी अशिया like sugar, salts and C O two are solutes, जबकि दूसरी अशिया जिसमें कि शुगर है, साल्ट और कार्बन डाइऑक्साइड, ये सॉल्यूट्स हैं। तो स्टूडेंट्स, हमने बात की कि एक सॉल्यूशन का वो जूस जो मिकदार में कम हो उस जूस को हम कहेंगे Solute, और हमेशा सॉल्यूशन बनाने के लिए Solute को Solvent में हल किया जाता है। मिसाल के तौर पर अगर हमने साल्ट सॉल्यूशन बनाना है तो साल्ट को वाटर में डिसॉल्व करेंगे, और साल्ट सॉल्यूशन में चूंकि साल्ट कम मिकदार में है, लेस अमाउंट में है, इस वजह से साल्ट होगा Solute, और वाटर ज़्यादा मिकदार में है, इस वजह से वाटर होगा Solvent. वो कह रहा है कि Solute एक से ज़्यादा भी हो सकते हैं जबकि Solvent हमेशा एक ही होगा।
मिसाल के तौर पर अगर किसी सोल्यूशन में एक से ज़्यादा अज्जा मौजूद हैं तो उनमें से जो ज़्यादा मिकदार में होगा वो Solvent होगा और बाकी जो कम मिकदार में चीज़ें मौजूद हैं वो Solute हैं। मिसाल के तौर पर सॉफ्ट ड्रिंक में एक से ज़्यादा अज्जा मौजूद हैं तो वाटर इसमें ज़्यादा मिकदार में तो वाटर Solvent हुआ, जबकि बाकी अशिया जिसमें शुगर, साल्ट्स और सी ओ टू ये कम मिकदार में हैं, इस वजह से ये Solute होंगे। नेक्स्ट हम बात करते हैं Solvent के बारे में। Solvent, मैं इसकी डेफिनेशन करता हूँ। The component of a solution which is present in larger quantity is called solvent. Solution का वो जुज़ जो मिकदार में ज़्यादा हो Solvent कहलाता है। Solvent always dissolves solutes. Solvent हमेशा सोल्यूट्स को हल करता है। इन अ सॉल्यूशन, किसी सॉल्यूशन में if more than one substances are present, अगर एक से ज़्यादा अज्जा मौजूद हैं, एक से ज़्यादा अशिया मौजूद हैं, one substance act as solvent, तो उनमें से एक शय Solvent के तौर पर एक्ट करेगी, and other behaves as solutes, जबकि दूसरी अशिया Solute के तौर पर बिहेव करेंगी। फॉर एग्जाम्पल, मिसाल के तौर पर in soft drinks, soft drink में water is solvent, water solvent है, वाइल अदर सब्सटेंसेस, जबकि दूसरी अशिया like sugar, salts and C O two are solutes, जबकि दूसरी अशिया जैसे शुगर, साल्ट और कार्बन डाइऑक्साइड Solute हैं। तो स्टूडेंट्स, हमने Solvent के बारे में बात की कि सॉल्यूशन का वो जूस जो मिकदार में ज़्यादा होता है उस जूस को हम कहेंगे Solvent। Solvent हमेशा Solute को हल करता है। अगर किसी सॉल्यूशन में एक से ज़्यादा अज्जा मौजूद हैं तो जो सबसे ज़्यादा होगा उसे हम कहेंगे Solvent, और बाकी जितने भी अज्जा हैं जो कम मिकदार में मौजूद हैं उन्हें हम कहेंगे Solute। मिसाल के तौर पर सॉफ्ट ड्रिंक में वाटर Solvent है, चूँकि ये सबसे ज़्यादा है, और बाकी जो कम मिकदार में मौजूद हैं चीज़ें उनमें शुगर, साल्ट और कार्बन डाइऑक्साइड है, वो Solute हैं। नेक्स्ट, आज के टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चंस। पहला क्वेश्चन है Define Solute, Solute की तारीफ करें। तो इसमें आपने डेफिनेशन करनी है कि सॉल्यूशन का वो जुज़ जो मिकदार में कम हो Solute कहलाता है। इसमें फिर आप एग्जाम्पल भी देंगे। मिसाल के तौर पर साल्ट सॉल्यूशन में साल्ट Solute है और वाटर Solvent है। इसी तरह सॉफ्ट ड्रिंक्स में पानी Solvent है, जबकि दूसरे अज्जा जिनमें शुगर, साल्ट और कार्बन डाइऑक्साइड है वो Solute के तौर पर एक्ट करते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है Define Solvent. Solvent की तारीफ करें। तो सॉल्यूशन का वो जुज़ जो ज़्यादा मिकदार में मौजूद हो Solvent कहलाता है। मिसाल के तौर पर सॉफ्ट ड्रिंक में पानी Solvent है, जबकि दूसरे तमाम अज्जा जिनमें शुगर है, साल्ट, कार्बन डाइऑक्साइड, वो Solute हैं। फिर आप ये भी बताएंगे कि किसी भी सॉल्यूशन में Solvent हमेशा एक ही होगा, लेकिन Solute एक से ज़्यादा भी मौजूद हो सकते हैं। नेक्स्ट, आपकी बुक जहां से आपने इस टॉपिक को प्रिपेयर करना है। आज हमने Solute के बारे में पढ़ा, Solute की डेफिनेशन को मैं हाईलाइट कर रहा हूँ। फिर हमने दो एग्जांपल्स देखी हैं, एक साल्ट सॉल्यूशन वाली एग्जांपल जिसमें साल्ट Solute है और वाटर Solvent है, और फिर सॉफ्ट ड्रिंक वाली एग्जांपल जिसमें वाटर Solvent है जबकि दूसरी तमाम अशिया Solute के तौर पर एक्ट करती हैं। फिर हमने Solvent के बारे में पढ़ा है, Solvent की डेफिनेशन की कि सॉल्यूशन का वो जो, जो ज़्यादा मिकदार में होगा उसे हम Solvent कहेंगे। फिर इसमें हमने एग्जाम्पल भी देखी है कि सॉफ्ट ड्रिंक में वाटर Solvent है जबकि दूसरी अशिया जिनमें शुगर, साल्ट्स और सी ओ टू है वो Solute के तौर पर एक्ट करती हैं। स्टूडेंट्स, ये था आज का हमारा टॉपिक। उम्मीद है आपको समझ आ गई होगी। आपने इसको अच्छे तरीके से प्रिपेयर करना है। Thank you students.